नमस्कार दोस्तों, मैं मनोज नाथ ज्ञान एकेडमी राजस्थान में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों अपने बात कर रहे हैं जो राजस्थान अधीनस्थ बोर्ड के जो पीछे पेपर हुए हैं दोस्तों, उनके बारे में अपने बात कर रहे हैं। जो दोस्त चैनल पे पहली बार आए हैं दोस्तों, वो वीडियो को दोस्तों लाइक कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को आप क्लिक कर दीजिए ताकि जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो आपको तुरंत मिल पाए। दोस्तों चलो दोस्तों स्टार्ट करते हैं। हुडा सम्मेलन जो कि सत्रह सौ चौंतीस ईस्वी में हुआ था, उसकी अध्यक्षता किसने की थी? तो दोस्तों उसकी अध्यक्षता की थी महाराजा जगत सिंह सेकंड ने की थी। वैसे होना तो ये संग्राम सिंह सेकंड जी की अध्यक्षता में था, पर संग्राम सिंह सेकंड ने उनकी मृत्यु हो गई थी। तब दोस्तों महाराणा मेवाड़ के महाराणा थे जगत सिंह सेकंड, उन्होंने इसकी अध्यक्षता की थी। निम्न में से कौन सा किला यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल सूची में शामिल नहीं है? कौन सा शामिल नहीं है दोस्तों? वो है अचलगढ़, इस ऑप्शन के अकॉर्डिंग। बाकी ये तीनों शामिल है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। जयपुर के किस शासक ने ब्रजनिधि उपनाम से कविताओं की रचना की थी? वो रचना की थी दोस्तों सवाई प्रताप सिंह ने। काफी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, कई बार रिपीट हुआ है क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से प्रख्यात चरी नृत्यांगना कौन है? तो दोस्तों इसमें फलकूबाई जी हैं, ये काफी इंपॉर्टेंट पर्सन है दोस्तों और इसलिए पर्सन काफी बार आया है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। राजस्थान में स्त्री परिधान पोमचा को कहा जाता है। पोमचा को दोस्तों पीला कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। राजस्थान केसरी समाचार पत्र का प्रकाशन किसने प्रारंभ किया था? इसका प्रारंभ दोस्तों विजय सिंह पथिक जी ने किया था। ये भी काफी बार रिपीट हुआ है दोस्तों क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। हल्दी घाटी के युद्ध के बाद महाराणा प्रताप ने अपनी राजधानी कहाँ स्थापित की थी? वो स्थापित की थी दोस्तों चावंड के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। गणगौर किस माह में मनाई जाती है? तो गणगौर का त्यौहार दोस्तों चैत्र माह में मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। सिंधु सभ्यता के किस स्थल से जुते हुए खेत के परिणाम मिले हैं? तो कहाँ से प्रमाण मिले हैं दोस्तों? वो प्रमाण मिले हैं कालीबंगा से। और अग्निवेदिकाएं कहाँ से मिली है? सात अग्निवेदिकाओं क्वेश्चन आता है, वो भी कालीबंगा है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। उषा मस्जिद कहाँ स्थित है? तो उषा मस्जिद दोस्तों बयाना में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की शुरुआत के समय उदयपुर में ब्रिटिश रेजिडेंट एजेंट कौन था? तो उस वक्त दोस्तों कैप्टन शोवर्स था वहां का। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। कू क्या है? कू भील जनजाति का घर है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। पृथ्वीराज तृतीय और मोहम्मद गोरी के मध्य कितने युद्ध लड़े गए थे? तो दोस्तों दो युद्ध लड़े गए थे। तराइन के युद्ध के नाम से फेमस है ना दोस्तों, वही ग्यारह सौ इक्यानवे ग्यारह सौ बानवे वाले वो। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा पुरातात्विक स्थल उत्खननकर्ता सुमेलित नहीं है? तो दोस्तों ओजियाना, ओजियाना सभ्यता है दोस्तों, उसके के एन पुरी है, ये सुमेलित नहीं है। ओजियाना सभ्यता के उत्खननकर्ता थे दोस्तों बी आर मीणा और आलोक त्रिपाणी जी ने। तो दोस्तों इन दोनों ने ओजियाना सभ्यता इसका उत्खनन किया था। कब किया था? 1999 से 2000। बाकी आहड़ एस डी संकलिया बिल्कुल सही माना है, बैराट का डी आर साहनी को माना है, बागोर का वी एन मिश्रा को माना है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, लोक देवता गोगा जी किस शासक के समकालीन थे? तो गोगा जी दोस्तों मोहम्मद गजनवी के समकालीन थे। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, राजस्थान में सीताबाड़ी का मेला कहाँ आयोजित होता है? तो सीताबाड़ी का मेला दोस्तों केलवाड़ा में आयोजित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, अधोलिखित में से वाद्य यंत्र का प्रकार और वाद्य यंत्र असंगत युग्म है। कौन सा असंगत है दोस्तों? तत्वाद्य एक तारा सही है, सुशील वाद्य अलगोजा ये भी सही है, घनवाद्य खड़ताल ये भी सही है, अनवद्य वाद्य जंतर ये दोस्तों गलत है, क्योंकि जो जंतर है वो है आपका तत्वाद्य। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं दोस्तों, नेजा जम्मा रिखिया किस स्थानीय लोक देवता से संबंधित है? ये दोस्तों बाबा रामदेव जी, रामदेव जी से संबंधित दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, अधोलिखित में से कौन सा एक राजस्थान का मंदिर सुमेलित नहीं है? बारह देवरा शिव मंदिर भीलवाड़ा सही है, सूर्य मंदिर झालरापाटन ये भी सही है, करणी माता मंदिर बीकानेर ये भी सही है, जगत शिरोमणि मंदिर उदयपुर ये दोस्तों गलत है, ये है अपना जयपुर में। जयपुर में कहाँ है दोस्तों? जयपुर में आमेर के अंदर है। कई बार अलग से आ जाए तो आप कहोगे जयपुर करो, तो अगर आमेर दिया होगा तो दोस्तों आमेर उत्तर हो जाएगा, और जयपुर दिया तो जयपुर हो जाएगा जगत शिरोमणि का। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, नथमल और शालिम सिंह की हवेली स्थित है, वो दोस्तों जैसलमेर में स्थित है। ये क्वेश्चन भी दोस्तों काफी बार रिपीट हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टाई क्षेत्रों के वनों को कहा जाता है, उनको दोस्तों सुंदरवन कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा रेगिस्तान सुमिलित नहीं है? कौन सा सुमिलित नहीं है दोस्तों? कालाहारी उत्तरी अफ्रीका, ये गलत है दोस्तों, क्योंकि कालाहारी है अपना, ये दक्षिणी अफ्रीका के अंदर पड़ता है। दक्षिणी अफ्रीका में दोस्तों अपना जो बोत्सवाना नामीबिया है उस एरिया के अंदर ये कालाहारी मरुस्थल पड़ता है। बाकी पेंटागोनिया दक्षिणी अमेरिका सही है, ग्रेट सैंडी ऑस्ट्रेलिया सही है, किजिलकुम एशिया ये भी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा शहर डेनब्यू नदी के किनारे पर स्थित है? वो है दोस्तों वियना शहर। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी भूकंप तरंग नहीं है? वो दोस्तों वी तरंग, पी भी होती है, एस भी होती है और एल भी होती है। पी प्राइमरी होती है, एस सेकेंडरी होती और एल से अपनी लार्ज तरंगे हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, कर्क रेखा नहीं गुजरती है, तो कर्क रेखा कहाँ से नहीं गुजरती है दोस्तों? पश्चिम बंगाल से गुजरती है, गुजरात से गुजरती है, मध्य प्रदेश से गुजरती है, लेकिन उड़ीसा से नहीं गुजरती। तो ऑप्शन डी सही आंसर होगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, निम्नलिखित में से किस जिले में अंतर्राष्ट्रीय व अंतर्राज्यीय सीमा दोनों है? वो है दोस्तों बाड़मेर के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, सोरसेन घास के मैदान किस जिले में स्थित है? तो सोरसेन घास के मैदान दोस्तों बारह जिले में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा खनिज उत्पादक जिला सही सुमेलित नहीं है? टंगस्टन नागौर सही है, गार्नेट टोंक सही है, फेल्डस्पार उदयपुर ये गलत है दोस्तों, वोल्स्टनाइट सिरोही ये सही है। जो दोस्तों ये फेल्डस्पार होता है ये अजमेर में है दोस्तों। 95% जो फेल्डस्पार है ये फेल्ड से लिखा है, वैसे फेल्डस्पार होता है तो फेल्डस्पार अजमेर से निकलता है दोस्तों 95%। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, राष्ट्रीय ऊंट अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? ऊंट अनुसंधान केंद्र दोस्तों बीकानेर में स्थित है।
बहुत बार रिपीट हुआ है दोस्तों ये भी। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, छप्पन के मैदान कहाँ स्थित है? छप्पन के मैदान दोस्तों बांसवाड़ा प्रतापगढ़ में स्थित है, ये भी बहुत बार रिपीट हुआ है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी चोटी दक्षिणी अरावली श्रृंखला में अवस्थित नहीं है? कौन सी अवस्थित नहीं है दोस्तों? बिलाली है, ये अवस्थित नहीं है। बाकी शेर, दिलवाड़ा, कमलनाथ ये स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा उत्पत्ति स्थान नदी सही सुमिलित नहीं है? जनापा पहाड़ी चंबल सही है, लूणी नाग पहाड़ सही है, गोगुंदा के पहाड़ी बेड़च सही है, बिजराल की पहाड़ी बनास ये दोस्तों गलत है, क्योंकि बनास है ये अपनी है खमनोर की पहाड़ी से दोस्तों, और बिजराल की पहाड़ी से होती है अपनी खारी नदी दोस्तों। बिजराल से खारी नदी है, बनास खमनोर की पहाड़ियों से है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा संरक्षण रिजर्व जिला सुमिलित नहीं है? बीड झुंझुनू सही है, रोटू नागौर सही है, सुंधा माता जालोर सिरोही ये भी सही है, गोगेलाव बीकानेर ये गलत है दोस्तों, गोगेलाव है नागौर में दोस्तों। अब नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, राजस्थान में राज्य की प्रथम वन नीति किस वर्ष घोषित की गई थी? वो दोस्तों 2010 के अंदर घोषित की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, राष्ट्रीय महिला आयोग की अध्यक्ष कौन है? उसकी अध्यक्ष है दोस्तों रेखा शर्मा। और राजस्थान की बात करें तो दोस्तों राजस्थान में महिला के आयोग के अध्यक्ष हैं श्रीमती रेहान रियाज चिश्ती दोस्त, ये राजस्थान में है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, डिजिटल सिग्नेचर एक गणितीय तकनीक है जो पुष्टि करता है कि ईमानदारी, गैर अस्वीकृति, प्रामाणिकता उपरोक्त सभी सभी की पुष्टि करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, ई गवर्नेंस की सेवाओं एवं सुविधाओं को डैश डैश प्रकार में बांटा जाता है। वो बांटा जाता है दोस्तों चार प्रकार में। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, मेन मेमोरी से डिस्क पर जाने की प्रक्रिया कहलाती है, वो दोस्तों स्वैपिंग कहलाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, M S power point presentation को समाप्त करने के लिए निम्न कुंजियों में से किसे दबाया जा सकता है? तो दोस्तों एक्सेप्ट कुंजी अथवा हाइफन कुंजी को दबाने से दोस्तों जो पावर पॉइंट का प्रेजेंटेशन है वो समाप्त हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, दो की घात बीस बाइट्स दो की घात चालीस बाइट्स क्रमश तथा के बराबर होती है, तो वो दोस्तों एक एम बी और एक टी बी के बराबर, ये अपनी एक एम बी होगी, ये अपनी एक टी बी होगी दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, निम्न में से कौन सी इनपुट युक्तियों की एक श्रेणी नहीं है? तो वो है दोस्तों voice response system. Next question करते हैं, एक डैश डैश टेक्स्ट सूचना को बोले गए वाक्यांश में परिवर्तित कर देता है, वो है दोस्तों स्पीच सिंथेसाइजर। ये दोस्तों जो टेक्स्ट बोलते हैं, टेक्स्ट सूचना को दोस्तों बोले हुए के वाक्यांश में कन्वर्ट कर देता है दोस्तों ये। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, वर्ण विन्यास स्पेलिंग को जांचने के लिए कौन सी कुंजी प्रयोग में ली जाती है? वो ली जाती है दोस्तों एफ सेवन। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, एम एस वर्ड में शॉर्टकट कुंजी कंट्रोल प्लस बराबर यानी इक्वल किस प्रयोग में ली जाती है? वो ली जाती है दोस्तों सबस्क्रिप्ट निर्माण के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एम एस एक्सेल में वर्तमान तिथि कैसे प्रदर्शित करते हैं? वो दोस्तों कंट्रोल प्लस सेमी कोलन दबाते हैं दोस्तों जो ये आइकन है बीच वाला ऐसा, ये दबाते हैं तो दोस्तों वर्तमान तारीख प्रदर्शित हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, एम एस ऑफिस में सक्रिय डॉक्यूमेंट को बंद करने के लिए कौन सी शॉर्टकट कुंजी प्रयोग में ली जाती है? वो ली जाती है दोस्तों कंट्रोल प्लस एफ फोर यानी फंक्शन फोर। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, मेमोरी जो स्थितिक और गैर परिवर्तनशील दोनों है वो है दोस्तों रोम। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, U N I V A C है वो दोस्तों है universal automatic computer. Next question करते हैं, भारतीय नागरिकों को बैंकिंग सेवाएं प्रदान करने के लिए किस प्रकार के कंप्यूटर का प्रयोग होता है? वो होता है दोस्तों main frame computer. Next question कर रहे हैं आप दोस्तों, लास्ट में जब क्वेश्चन कर रहे हैं उसके बाद जितने आपको आते हैं आंसर कीजिएगा कि आपको ने कितने सही किए हैं। सामान्य घरेलू कंप्यूटर किसका उदाहरण है? वो दोस्तों माइक्रो कंप्यूटर का उदाहरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब घुले हुए कैल्शियम और मैग्नीशियम का स्तर साठ पीपीएम से कम होता है तो इसे कहा जाता है दोस्तों मृदुल जल कहा जाता है, सॉफ्ट वाटर कहा जाता है दोस्तों। तो दोस्तों इस पार्ट में इतना ही। दोस्तों जो अपने क्वेश्चन करते हैं आप साथ के साथ लास्ट में देख लीजिए कितने सही होते हैं, उसके बाद कमेंट में कीजिए कितने किए, क्योंकि ये जो पेपर है दोस्तों ये अधीनस्थ बोर्ड का ही पेपर है, तो इससे अपने को पता चलता रहेगा कि अपनी स्टडी कौन से स्तर पर चल रही है। तो इस पार्ट में दोस्तों इतना ही। नेक्स्ट पार्ट में किसी और वीडियो के साथ में मिलते हैं आपसे, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत, थैंक यू.